कर दिए हैं पाँच सौ तीस रुपीज़ का। यहाँ पे देख सकते हैं E M I credit card Bajaj finance का है और इसका लिमिट एक लाख पच्चीस हज़ार मेरे को मिला है। और मैं भी इसको ऑनलाइन अप्लाई किया था और इसमें मेरे को क्या-क्या डॉक्यूमेंट लगा था, तो आधार कार्ड लगा था, पैन कार्ड लगा था, बैंक अकाउंट नंबर लगा था, मोबाइल नंबर लगा था और मेरे को लिमिट एक लाख पच्चीस हज़ार का मिला है। पर दोस्तों इसमें दिक्कत यह है कि मैं इस bajaj finance का ईएमआई credit card से कोई भी सामान ऑनलाइन परचेस नहीं कर पा रहा हूँ, चाहे वो फ्लिपकार्ट हो या अमेज़न हो या अदर एप्लीकेशन हो। मैं कोई भी प्रोडक्ट ऑनलाइन ईएमआई इंस्टॉलमेंट के माध्यम द्वारा लेना चाहता हूँ तो कोई ऑर्डर नहीं कर पा रहा हूँ। यहाँ पे आप फ्लिपकार्ट में देख सकते हैं एक प्रिंटर है एप्सन का एम दो सौ, जो कि मैं उसको कई बार पाँच बार ऑर्डर करने की कोशिश किया हूँ, पर वहाँ पे ऑर्डर हो जा रहा है और फिर पाँच दस मिनट में मैसेज आ रहा है order not place, order not place. आप भी ट्राई करते होंगे पर पेमेंट नहीं हो पा रहा है, तो दिक्कत है उस कार्ड में एक दिक्कत है, ले-, लेकिन आप उस दिक्कत को दो तरीके से ठीक कर सकते हैं। तो चलिए जानते हैं कैसे ठीक करना है। तो सबसे पहले दोस्तों, आप गांव से हैं या शहर से हैं तो आपको पता करना है कि bajaj finance की ऑफिस कहाँ है या ब्रांच कहाँ है, उस, उस ब्रांच पे जाना है और साथ में आपको डॉक्यूमेंट भी ले जाना है, आधार कार्ड, पैन कार्ड और बैंक के पासबुक, और साथ में मोबाइल नंबर होना चाहिए और एक मेल आईडी भी होना चाहिए। और वहाँ पे आपको अपना दिक्कत बताना है। दिक्कत बताने के बाद वहाँ पे आपका bajaj finance EMI credit card का फुल केवाईसी किया जाएगा और फुल केवाईसी हो जाता है तो आप, आप ऑनलाइन कोई भी प्रोडक्ट इजीली ईएमआई इंस्टॉल के माध्यम से ले सकते हैं, चाहे मोबाइल हो, चाहे लैपटॉप हो, चाहे प्रिंटर हो। एंड सेकेंड ऑप्शन है कि आप अपने, आपको अपने गांव शहर शॉप में जाकर ऑफलाइन कोई सामान एक प्रोडक्ट लेना है, जैसे मोबाइल, लैपटॉप, प्रिंटर आदि वगैरह आप कुछ भी ले सकते हैं। तो दोस्तों आपको वहाँ पे भी वही चीज़ मांगा जाएगा, पैन कार्ड, आधार कार्ड और बैंक अकाउंट नंबर और मोबाइल नंबर। आपका वहाँ पे फुल केवाईसी हो जाता है। और हो सकता है कि आप कोई प्रोडक्ट ले रहे हैं तो आपको वहाँ पे बीस परसेंट तीस परसेंट उसका डाउन पेमेंट जमा भी करना पड़ेगा फर्स्ट टाइम। और आप ले लेते हैं फर्स्ट टाइम कोई भी सामान प्रोडक्ट ले लेते हैं ऑफलाइन ईएमआई इंस्टॉलमेंट के माध्यम द्वारा, तो आप easily Flipkart, Amazon, other application, कोई भी एप्लीकेशन से ईएमआई इंस्टॉल माध्यम के द्वारा कोई भी आप प्रोडक्ट ले सकते हैं, कैसा भी प्रोडक्ट ले सकते हैं। सो दोस्तों यह वीडियो से कुछ नया सीखने को मिला है तो वीडियो को लाइक कर दे, और ये चैनल पे पहली बार है और ऐसा वीडियो देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे और साथ में बेल आइकन दबा दे। सो दोस्तों फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।